स्वागत है आप सबका मैं विवेक बिंदरा इंटरनाशनल मोडिवेशनल स्पीकर मुस्कुराते वे आज देश का दुख बताना चाहता हूँ साड़े पांच हजार बिजनेस कॉलेजेज हैं आज हमारे देश के अंदर लगबग तीन करोड स्टूडन्स मेरे देश में युनिवर्सिटीज की पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन एक बड़े स्कैंडल में देश फसा हुआ है आप जानते हैं आज स्टूडन्स की रिपोर्ट बता रही है एक स्टूडन्स जो एजुकेशन लोन लेके माता पिता बड़े सपनों के साथ उसको भीजते हैं इंजिनरिंग के कॉलेजिस के अंदर हेफ्टी लोन लेता है 20 लाख रुपे आज एक अच्छा प्राइवेट कॉलेज चार्ज कर रहा है 20 लाख रुपे लेने के बाद NPA 147% बड़ गया है लोन की रिपेमेंट स्टूडन्स करने ही पारे जितनी की उनकी तनखा लगती है उतने में वो उस इंटरस्ट को भी मीटने ही कर पारे उसकी एजुकेशन लोन की किस तो बहुत छोड़ दो क्योंकि incompetent faculties आती जा रही है कॉलेज को आज क्या चाहिए profitability चाहिए profitability के लिए सफता प्रोफेसर हायर करना चाह रहे है मैं कहीं सारे colleges में गया मैंसे टूडन्स आ करके मिलते हैं मैं हरान हो गया देख करके 35-32 रुपे महीना एक lecture hour को हमारे देश के अंदर मिल रहा है और वही अच्छे lecture hour को Harvard के अंदर 16 लाख रुपे महीना मिल रहा है Stanford के अंदर 16.5 लाख रुपे महीना क्योंकि वो अच्छे professor को retain कर पा रहे हैं और हमारे colleges में क्योंकि अच्छा professor देखि अच्छा professor आएगा कहां से एक्स्ट्रा साल लग जाते हैं का आदमी को PhD करने में उसकी उमर 30-32 सार हो जाती ही जब तब किसी college में जाके professor लगता है लेकिन अगर MBA कतम करने के बाद आप अगर talented हैं talented आदमी professor नहीं बनना चाहता ecosystem ही allow ने कर रहा मेरे देश का उनको professor बनने के लिए वो corporate जोइंग कर लेता है 24-25 साल की उमर में 40-50-60-70-70-70-70-70 तनका उसकी अगर वो competent आदमी है लाख रुपे पहुंच जाता है अगले 5-7 साल में यहाँ पे ecosystem में अच्छे professor नहां होने के करन corporate campus और college campus अलग-अलग संसार हो गए है student का level of aspiration और उसका level of preparation जमीन आस्मान का अंतर है वो prepared यहाँ के लिए है aspiration preparation में इतना अंतर हो गया उसका कारण क्या है college campus अलगी संसार है corporate campus अलगी संसार है industry ready students दे नहीं पा रहे आज महरतना नवरतना PSU's हमारे देश के अंदर उन्होंने 28% नौकरी new job hiring कम कर दी चूकि lean management structure ले रहे है automation आता जा रहा है artificial intelligence बढ़ता जा रहा है lean management processes बढ़ते जा रहे है jobs कम हो रही है और जितनी जिस rate पे आज देश की economy grow कर रही है उससे कहीं जादा rate पे देश में engineers produce हो रहे है वो engineers consume नहीं हो पा रहे है पिछले कुछ सालों में 70% MBA enrollment बढ़ा है माप आप सोचते हैं कि मेरा बच्चा पढ़के आएगा पढ़के आएगा literacy rate youth का 92% है मैं मानता हूँ लेकिन ये literacy rate कागज पे है जो कि आज की पढ़ाई degree लेने के लिए हो रही है well filled mind है well formed mind नहीं है और ये well filled mind आपको कुछ नहीं देगा दुनिया भर के देशों में हमारा भारत आज is one of the youngest countries in the world चाइना की average age 37 साल है रशिया 37 साल US 38 साल कैनिडा 38 साल अस्ट्रेलिया ये सारे देश जितने भी है इनकी average age जो हम median है ना mean median mode निकालते थे थे ना मैं इनका average age ज़ादा है हमारा देश यंग है हमारे देश की average age है 27 और वो paper पे तो literate है पड़ा लिखा है लेकिन नौकरी SHM बता रहा है average B school से निकलने के बार नौकरी 10,000 रुपे महीने की मिल रही है security guard को भी नौकरी 10, 12, 13,000 की मिल जाती है यह हमारे MBS का हाल है आप दुनिया की best universities के curriculum को समझें तो उनका क्या कहते है if you tell me I may forget if you show me I may remember if you involve me I will understand and apply आज Harvard, Stanford और Wharton यह classroom के lecture नहीं कर रहे है students को continuously project based problem solving case studies के साथ involve कर रहे हैं उनको ऐसी situation देते हैं जिससे corporate में जब जा करके student join करेगा वो किसी भी problem को solve करने लाइक बन जाए तो ऐसा नहीं है कि classroom में खाली lecture होता रहे है faculty exciting इतनी है तो student में excitement आजाता है project करने के लिए हमारे देश की faculty अब 28,000 रुपे महिने वाला PhD professor कहां से excitement आएगा उसके अंदर है अब उसमे excitement नहीं है student में नहीं है student class attendee करना चाहता bank मारना चाहता है वो उसको बचाने के लिए 75% का attendance का system रग देते हैं डी बार कर देंगे अब उसका motivation पढ़ा ही नहीं है 75% की attendance है अब वो 75% के attendance के लिए आता है और बैठा रहता है ऐसे अब उसको कोई अगर by chance एक अधा project दे भी दिया के स्टेडी करने के लिए साल दो साल के अंदर या साल में दो तीन दे भी दिये तो वो जाता है दिल्ली में बेट सरा है वहाँ जाता है ढूंडता है बहुत सारे project पढ़े वे और जार रुपे देता है project खरीद के लिए आता है जाके और जाके जमा कर देता है ये हाले देश में Harvard 80% के स्टेडी पे काम करता है 10% project पे और केवल 5% lecture दे रहा है Stanford में 40% के स्टेडी है 25% project है lecture वहाँ भी 20% है Water ने 40% के स्टेडी 25% project lecture वहाँ भी 20% है एक research में पदा चला 38-58% स्टूडेंट्स summer internship actual practice करते नहीं fake project ले के आते हैं और college cross verification करता नहीं है incompetent faculties teaching with conventional theoretical classroom based approach असर क्या हो रहा है आज corporate क्या चाता है corporate चाता है एक आदमी hire करो पांच आदमी का काम कर ले और हमारे जो बच्चे produce हो रहे है वो पांच आदमी hire करो एक का काम नहीं कर पाता उसका skill deficit इतना बड़ा है कि on a skill of 1 to 10 MBA engineering के बाद उसका skill डेड़ भी नहीं है not even 1.5 out of 10 RBI के figure के हिसाब से पिछले साल 20,000 करोड का loan बाटा गया कहां से पैसा देगा actually ये पूरा problem इसली हो रहा है क्योंकि corporates को interview के time पे MBA का degree चाहिए अब क्योंकि MBA का degree उनके लिए one of the qualification criteria बन गया इतने सारे धंदे खुल गए school college के आओ भाई college खुलो college खुलो college खुलो हम भी degree देंगे हम भी degree देंगे आज पहली बार corporate समझ रहे हैं कि top IAMs की जो डिगरी है वो तो काम की है ये जो हलके बी स्कूल है इनकी डिगरी किसी काम के नहीं है अच्छा आप के मन में आता होगा कि भाई ये top IAMs इतना अच्छा कैसे चला लेते हैं ये भी तो सरकारी बॉडी है देखिए इन्होंने एक सिस्टम बनाया IAM के ब्रैंड में ये प्रोफेसर को अच्छे faculty को retain करने के लिए उसको कहते हैं तेरी तंखा कम है मैं जानता हूँ तू जाके private consulting कर ले 50% IAM के ब्रैंड को लेके कर ले जो पैसा मिलेगा वो IAM को दे देना अब कॉलेज में एक प्रोफेसर को freedom मिल रहा है उसको IAM का brand मिल रहा है उसको respect मिल रहा है उसको बाहर जाके consulting करने के लिए freelancing करने का opportunity मिल रहा है और IAM में पढ़ा भी रहा है वो इसलिए वो IAM में टिका हुआ है अच्छा प्रोफेसर टिका हुआ है तो वो international चला जाएगा इंडिया में अच्छी faculty ना होने का खामी आ जा जब सारे corporates को भुगतना पढ़ रहा था हलके students को hire करके तो पहली बार 3-4-5 companies ने इसको तोड़ा देश में हमारे Google, Ernst & Young, Apple, Starbucks, IBM Bank of America ये कुछ corporates हैं जिन्होंने पहली बार बिना डिग्री देखे ट्राइ कर रहे हैं अच्छे research oriented students को hire करने के लिए आप मुझसे पूछते हैं डॉक्टर बिंदरा आप क्या कर रहे है मेरा काम क्या है आपको ऐसी free online learning university YouTube पे case studies देना जो की problem based learning approach दे रहा है corporate campus, college campus संसार अलग है मैं इनको एक करना चाहता हूँ हमारे छोटे छोटे businessmen को हम देश में एक business army के रूप में तैयार करना चाहते है किसी भी cutting business scenario को handle करने के लिए उनको case studies देना चाहते है कि वो case studies समझ के उनको कोई भी problem आ जाए अब वो उसको handle कर ले इस प्रकार की case studies से उनकी जो learning है retention बढ़ जाता है देश तो पिछले 10 साल में इतना बदला है जितना पिछले 1000 साल में नहीं बदला लेकिन education curriculum वो नहीं बदल रहा है वो आज भी update नहीं हो रहा पुरानी पढ़ाई, पुरानी case study पुरानी subject होई, पुरानी management theories इसलिए ये problem solving based opportunity जो मैं create करके आज अपने देश तक पहुचाना चाहता हूँ मेरी एक दो request है कम से कम एक लाख लाइक अगर आप मुझे दे दें इस वीडियो में मैं education based वीडियो और बहुत सारे दिना चाहता हूँ अगर आप ज्यादा लाइक देंगे मैं समझ जाऊँगा कि आपको ये वीडियो चाहिए और इस वीडियो को हर student तक हर professor, हर college तक हर parents तक पहुचाईए ताकि लोग पैसा बरबाद ना करें और YouTube पे आकर के free case study based learning देखते रहें अभी तक subscribe नहीं किया जरूर कर लो और bell icon को हिट करेंगे तब ही notification आएगा ऐसे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धुने वाद